नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tirwaclasses में। मैं आकाश, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं SSC GD का मॉक टेस्ट। इस मॉक टेस्ट में 50 क्वेश्चन दिए जाएंगे जो जनरल अवेयरनेस के होंगे। इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और साइंस सभी के क्वेश्चन होंगे। तो आपको इसके आंसर बताने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच से, पाँच सेकेंड का टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको आंसर बताना होगा। आप आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या फिर अपनी कॉपी में लिख सकते हैं और बाद में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं और हमारे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? इसके लिए पहला ऑप्शन है 17 जून, दूसरा ऑप्शन है 15 जून, तीसरा ऑप्शन है 12 जून और चौथा ऑप्शन है 21 जून। आपको इसके लिए 5 सेकंड का टाइम दिया जाता है। 5 सेकंड में आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 12 जून। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है, विधान परिषद चुनाव लड़ने के लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए? विधान परिषद के जो चुनाव होते हैं उनके लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए? ऑप्शन ए 21 वर्ष, ऑप्शन बी 22 वर्ष, ऑप्शन सी 25 वर्ष, ऑप्शन डी 30 वर्ष। इसके लिए भी आपको 5 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। 5 सेकंड में आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। और जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी 30 वर्ष। विधान परिषद चुनाव अगर लड़ेंगे आप तो आपको कम से कम 30 वर्ष की आयु होनी चाहिए, तभी आप उसमें चुनाव लड़ सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गुजरने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना कहलाती है। इसके लिए ऑप्शन ए है प्रकाश का विवर्तन, ऑप्शन बी प्रकाश का अपवर्तन, ऑप्शन सी है प्रकाश का संचरण, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको 5 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। 5 सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताएं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी प्रकाश का अपवर्तन। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, हमारे चौथे क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4 है, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया था? इसके लिए ऑप्शन ए है अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन बी है सरदार वल्लभ भाई पटेल और ऑप्शन सी है जवाहरलाल नेहरू और ऑप्शन डी है अब्बास तैयबाजी तैयबजी। तो इसके लिए भी आपको 5 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से जल्दी इसका कमेंट करें। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी अब्बास तैयबजी। अब्बास तैयबजी ने गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद नमक आंदोलन का लीड किया था, नमक आंदोलन को लीड किया था। इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 बोल रहा है, केंद्रीय मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जाता है?
इसके लिए ऑप्शन ए है केवल लोकसभा, ऑप्शन बी है केवल राज्यसभा, ऑप्शन सी है लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों में, ऑप्शन डी है राज्य की विधानसभा। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताएँ। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, केवल लोकसभा में। अगर कोई केंद्रीय मंत्री परिषद है, अगर उसके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाना है तो वह केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाएगा। इसके बाद उस मंत्री पर अविश्वास प्रस्ताव लग जाएगा और वो हटा दिया जाएगा, उसे अपना इस्तीफा देना पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, बिहार का सर्वाधिक सघन वाला, सघन वन वाला जिला कौन सा है? इसका ऑप्शन ए है रोहतास, ऑप्शन बी है पश्चिमी चंपारण, ऑप्शन सी है कैमूर और ऑप्शन डी है किशनगंज। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी कैमूर। बिहार का जो सर्वाधिक सघन वन वाला जिला है वो कैमूर है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात की ओर आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात है हमारा, उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से त्याग पत्र देने के बाद पार्टी का अध्यक्ष कौन बने थे? जो पार्टी के अध्यक्ष बने थे वो कौन बने थे? Option A Jayaprakash Narayan, option B doctor Rajendra Prasad, option C Pattabhi Sitaramayya और ऑप्शन डी है मौलाना आज़ाद। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएँ कि इसका ऑप्शन कौन सा होगा। तो जो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन बी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उन्नीस सौ उनतालीस में जब सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था तो इसके बाद में पार्टी के जो अध्यक्ष बने थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने थे। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के पास बहुत ज़्यादा शेयर करें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत के दक्कन क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रमुख मिट्टी कौन सी है? ऑप्शन ए जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन बी दोमट मिट्टी, ऑप्शन सी काली मिट्टी, ऑप्शन डी लेटराइट मिट्टी। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताइए कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी काली मिट्टी। काली मिट्टी भारत के दक्कन क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, कालीबंगा किस राज्य में स्थित है? Rajasthan, option B Madhya Pradesh, option C Haryana, option D Gujarat. ये जो कालीबंगा है एक इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक जगह का नाम है, तो ये किस राज्य में स्थित है इसका आंसर बताना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान। कालीबंगा जो राजस्थान में स्थित है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर दस है। क्वेश्चन नंबर दस बोल रहा है इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया गया है जो, ये जो इको मार्क है वो किन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है? इसका ऑप्शन ए है शुद्ध एवं मिलावट रहित हो, पर्यावरण के प्रति महत्वपूर्ण हो, और या फिर प्रोटीन समृद्धि हो, या प्रोटीन आर्थिक दृष्टि से व्यवहारिक हो।
इसका राइट आंसर आपको बताना है। सबसे पहले आपको बताना है कि इको मार्क होता है, एक तरीके से एक इको मार्क है जो भारतीय उत्पादों, जो भी उत्पादन होता है उसका जो उत्पाद बनता है, जैसे मान लो कोई भी चीज़ बनाई गई है तो उसको दिया जाता है। तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो आपको बताना है। जल्दी से जल्दी आप राइट आंसर इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, पर्यावरण के प्रति महत्वपूर्ण हो, मैत्रीपूर्ण हो। इसका जो राइट आंसर होगा पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? आपको बता दें कि अंतरिक्ष में भेजा गया सबसे भारत का पहला उपग्रह है, उसका नाम आर्यभट्ट है। और इसमें बताना कि ये कब छोड़ा गया, दस अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर, दस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर और पाँच सितंबर उन्नीस सौ बयासी। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम मिल रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएं। जो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर। उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट छोड़ा गया था। इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। तो क्वेश्चन नंबर बारह बोल रहा है, सैंडी लॉज स्टेडियम जो गोल्फ हेतु प्रसिद्ध है किस देश में स्थित है? सैंडी लॉज स्टेडियम एक स्टेडियम का नाम है, इसमें गोल्फ खेला जाता है, इसके लिए यह प्रसिद्ध है। तो यह किस देश में स्थित है? Option A Scotland, option B England, option C France और ऑप्शन डी है रूस। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएं। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा option A Scotland. Sandy Lodge stadium Scotland में स्थित है। सा से सैंडी और सा से स्कॉटलैंड। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं कि सैंडी लॉज स्टेडियम स्कॉटलैंड के लिए, स्कॉटलैंड में है, जो गेल्फ, गोल्फ जो खेल होता है उसके लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो इसके लिए ऑप्शन ए है बैडमिंटन, ऑप्शन बी है फुटबॉल, ऑप्शन सी है टेबल टेनिस, ऑप्शन डी है लॉन टेनिस। इसको आपको बताना है कि डेविस कप है जो वो किस खेल से संबंधित है, किस खेल में है डेविड कप दिया जाता है। तो इसके लिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन, और आप, आपको ऑप्शन बताना है पाँच सेकंड में। तो पाँच सेकंड में आप जल्दी से ऑप्शन बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा option D lawn tennis. Davis cup lawn tennis खेल से संबंधित है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, वर्धमान ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए कुश्ती, ऑप्शन बी भारोत्तोलन, ऑप्शन सी कबड्डी और ऑप्शन डी है मुक्केबाजी। तो इसका आपको राइट आंसर बताना है। पाँच सेकंड के अंदर इसका, इसका राइट आंसर बताना है। आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताएं। तो जो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी भारोत्तोलन। वर्धमान ट्रॉफी भारोत्तोलन के लिए संबंधित है, भारोत्तोलन खेल से संबंधित है। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, एथिलीन से पॉलीएथिलीन का बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? जब एथिलीन से पॉलीएथिलीन बनती है तो वो किस प्रकार की अभिक्रिया कहलाती है? ऑप्शन ए बहुलीकरण, ऑप्शन बी संघनन, ऑप्शन सी वाष्पन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, आप पाँच सेकंड के अंतर्गत जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएँ। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बहुलीकरण। बहुलीकरण आपको पता है पॉली का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, तो इसीलिए एथिलीन से पॉलीएथिलीन मतलब बहुत ज़्यादा बनाई जा रही है तो बहुलीकरण होगा, बहुत बहुत ज़्यादा बनाई जाएगी। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है फिनॉल एक प्रकार का यौगिक है, किस प्रकार का यौगिक है वो बताना है। Option A aliphatic, option B alicyclic और ऑप्शन सी है विषम चक्रीय, ऑप्शन डी है एरोमेटिक। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएँ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और अपने कमेंट ज़रूर दें कि और इस फिनॉल एक प्रकार का यौगिक है, इसका जो राइट आंसर होगा वो एरोमेटिक, एरोमेटिक यौगिक है फिनॉल। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं तो question number seventeen, question number seventeen बोल रहा है भारतीय कला का वह कौन सा स्कूल है जो ग्रीक रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है? इसके लिए option A Maurya, option B Shunga, option C Gandhara और ऑप्शन डी गुप्त। इसका आपको राइट आंसर बताना है और जल्दी जल्दी आप कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताएँ। इसके लिए आपको केवल पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएँ कि भारतीय कला का वह कौन सा स्कूल जो ग्रीक रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है। इसके लिए आपका जो ऑप्शन होगा, सही ऑप्शन होगा option C Gandhara. Gandhara school Greek Roman बौद्ध आर्ट नाम से भी जाना जाता है। इस, इसी के क्रम में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है, राइडर कप किस खेल से संबंधित है? रग्बी, ऑप्शन बी है गोल्फ, ऑप्शन सी है पोलो और ऑप्शन डी है शतरंज। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका कमेंट करें कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा option B golf. Ryder Cup golf से संबंधित है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पृथ्वी की परत के भीतर के हलचल का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए भूकंप विज्ञान, ऑप्शन बी भूविज्ञान, ऑप्शन सी प्लेट विवर्तनिकी और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, तो पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएँ। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए भूकंप विज्ञान, जिसे सीस्मोग्राफी भी कहते हैं। तो आप सीस्मोग्राफी के नाम से भी याद रख सकते हैं कि पृथ्वी के परत के भीतर अगर कोई हलचल हो रही है तो उसका अध्ययन सीस्मोग्राफी यानी मतलब भूकंप विज्ञान के द्वारा किया जाता है। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बोल रहा है, भारत का पहला आधिकारिक जनगणना अभियान किस वर्ष चलाया गया था? भारत में जब पहली बार आधिकारिक रूप से जनगणना हुई थी, वो अभियान किस वर्ष चलाया गया था, ये आपको बताना है। इसके लिए ऑप्शन ए अठारह सौ इकतालीस, ऑप्शन बी अठारह सौ अट्ठावन, ऑप्शन सी अठारह सौ इक्यासी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचास। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आप जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में करके बताएँ। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी अठारह सौ इक्यासी में। भारत का जो पहला आधिकारिक जनगणना अभियान है वो अठारह सौ इक्यासी में चलाया गया था। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number twenty one, question number twenty one बोल रहा है, हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किससे बढ़ती है? ऑप्शन ए कपाल तंत्रिका, ऑप्शन बी है परानु परा अनुकंपी तंत्रिका और ऑप्शन सी है परिधीय तंत्रिका, ऑप्शन डी है अनुकंपी तंत्रिका। तो इसके लिए भी आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। आप जल्दी से जल्दी इस कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताएं। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी अनुकंपी तंत्रिका। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अपना हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बोल रहा है, क्षोभ मंडल का विस्तार सर्वाधिक कहाँ पर है? ध्रुव के सामने, विषुवत रेखा के सामने, ऑप्शन सी कर्क रेखा के सामने और अगला ऑप्शन है सभी जगह समान समान। आपको बताना है कि क्षोभ मंडल का जो विस्तार है वो सर्वाधिक कहाँ पर है? ध्रुव के सामने है, विषुवत रेखा के सामने, कर्क रेखा के सामने है या सभी जगह समान है? इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर बताएं। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी विषुवत रेखा के सामने। क्षोभ मंडल का विस्तार सबसे ज़्यादा विषुवत रेखा के सामने है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number twenty third, twenty third क्या है कि पुस्तक, एक पुस्तक का नाम है सत्यार्थ प्रकाश, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका जो ऑप्शन बताना है, आंसर बताना है आपको, कमेंट में जल्दी जल्दी बताएं। Option A Swami Dayanand, option B Swami Vivekananda, option C Kalidas, option D इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी इसका आंसर बताएं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए स्वामी दयानंद। स्वामी दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक की रचना की थी। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number twenty four, twenty four में है समानता का अधिकार निम्न में से किन अनुच्छेदों में निहित है? आपको बताना है कि समानता का अधिकार कौन से अनुच्छेदों में पाया जाता है। ये एक मौलिक अधिकार है जो संविधान के भाग तीन में इनका वर्णन किया गया है। अब इसमें आपको अनुच्छेद बताने हैं कि समानता के अधिकार में कौन-कौन से अनुच्छेद आते हैं। अनुच्छेद बत्तीस, ऑप्शन बी है अनुच्छेद उनतीस से तीस, ऑप्शन सी है अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस, ऑप्शन डी है अनुच्छेद चौदह से अठारह। तो आपको इसका राइट आंसर बताना है, आप जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में बताएं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी अनुच्छेद चौदह से अठारह।
आप ये ज़रूर याद कर लें, सभी मौलिक अधिकारों को याद कर लें, जो हमारे छः मौलिक अधिकार हैं इनको याद कर लें जल्दी से जल्दी, क्योंकि ये ऐसा होता है कि हर एग्ज़ाम में इनसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है। इन मौलिक अधिकार से आपको एक क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में मिलेगा, चाहे आप कोई सा भी एग्ज़ाम दें। तो इसीलिए आपको सभी मौलिक अधिकारों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो आइए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number twenty five. Question number twenty five बोल रहा है, पृथ्वी के वायुमंडलीय, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? जो पृथ्वी का वायुमंडल होता है उसका सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए आयन मंडल, दूसरा ऑप्शन है समताप मंडल, तीसरा ऑप्शन है क्षोभ मंडल और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसको आपको राइट आंसर बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाता है। तो पाँच सेकंड आपके ख़त्म हुए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल में सर्वाधिक घनत्व होता है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान संस्थान कहाँ पर स्थित है? इसके लिए आपके ऑप्शन है दिल्ली में, option B Lucknow, option C Chennai में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, दिल्ली में, लखनऊ में, चेन्नई में या इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपका कौन सा राइट आंसर होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी लखनऊ में। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? Option A 2001, option B 2002, option C 2004, option D 2005। इसका जो राइट आंसर होगा वो आपको जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसके लिए आपको पाँच सेकंड दिए गए हैं और पाँच सेकंड पूरे, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी 2005। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, राइट टू इन्फॉर्मेशन जिसे आरटीआई भी कहते हैं, आरटीआई 2005। आपने देखा होगा कई जगह पर लिखा हुआ आरटीआई 2005, राइट टू इन्फॉर्मेशन 2005। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। 28 में क्या है कि निम्न में से किसे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? Option A Ahmedabad, option B Kanpur, option C Chennai, option D Mumbai. आपको इसके लिए पाँच सेकंड दिए जाएंगे, आपको बताना होगा कि इस, इसका राइट आंसर क्या होगा। और आपको एक बात बता दें कि भारत के जितने भी भौगोलिक उपनाम हैं, भारत के सभी राज्यों के या फिर कोई भी जगह के जो भी भौगोलिक उपनाम हैं, जैसे कि इसमें पूछा गया कि भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, किसे कहा जाता है, तो इसे तो ऐसे मैं एक वीडियो में पूरा बना चुका हूँ जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप उसको ज़रूर देखिएगा कि उसमें आपको जितने भी भारत के भौगोलिक उपनाम हैं सभी के बारे में जानकारी मिल जाएगी, पूरी डिटेल सहित एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा। तो आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताने के लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में बताना कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए अहमदाबाद। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर है, ओलंपिक खेलों में हॉकी।
ओलंपिक खेलों में हॉकी में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था? ओलंपिक के जो खेल होते हैं, प्रत्येक चार वर्ष बाद ओलंपिक के खेल आयोजित किए जाते हैं। इसमें हॉकी में भारत ने पहला स्वर्ण पदक कब जीता था, ये पूछा गया है। तो इसका ऑप्शन ए है 1920, ऑप्शन बी है 1924, ऑप्शन सी है 1928 और ऑप्शन डी है 1936। तो इसका आपको राइट आंसर बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाता है। पाँच सेकंड में आपको जल्दी जल्दी इसका राइट आंसर बताएं, कमेंट करें। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी 1928 में। जो 1928 का ओलंपिक खेल हुआ था उसमें हॉकी ने हॉकी में भारत ने अपना पहला पहला स्वर्ण पदक जीता था। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो question number thirty, question number thirty क्या बोल रहा है? पनिहारी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? पनिहारी एक नृत्य का नाम है, वह उसका संबंध किस राज्य से है, किस राज्य में यह नृत्य किया जाता है? Option A Tamil Nadu, option B Rajasthan, option C Uttar Pradesh, option D Madhya Pradesh. इसका राइट आंसर आपको कमेंट में बताना है कि जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी राजस्थान। राजस्थान में पनिहारी नृत्य का संबंध है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है question number thirty one. Thirty one question है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य कौन सा है? 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य बताना है आपको। इसके लिए ऑप्शन दिए जा रहे हैं, option A Bihar, option B Uttar Pradesh, option C Nagaland, option D Meghalaya. इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी जल्दी इसका आंसर बताएं, कमेंट करके इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी मेघालय। मेघालय में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य है। इसके बाद में आपको कमेंट करके बताना है कि मेघालय की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो कितनी है। इसी के साथ आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन है question number thirty two. Thirty two question number बोल रहा है कि झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? इसके लिए ऑप्शन ए है हजारीबाग, ऑप्शन बी है नेतरहाट, ऑप्शन सी है रांची और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है। और इसके लिए आपको पाँच सेकेंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकेंड में आप जल्दी जल्दी इसका राइट आंसर बताएं, कमेंट करें कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी रांची, जो कि झारखंड की राजधानी है रांची, उसे ही झारखंड का शिमला कहा जाता है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number thirty three, thirty three question number में है वर्गीकरण से संबंधित शाखा है। ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है, बताना है आपको वर्गीकरण से संबंधित शाखा है। टैक्सोनोमी, ऑप्शन बी टैक्सीडर्मी और ऑप्शन सी है एनाटॉमी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आपको जल्दी जल्दी कमेंट में करके बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए टैक्सीनोमी। टैक्सोनोमी वर्गीकरण टैक्सोनोमी से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा question number thirty four, question number thirty four है बिना बीज वाले फल प्राप्त करने के लिए पौधों पर किस हार्मोन का छिड़काव किया जाता है? अगर आपको बिना बीज वाले फल प्राप्त करने हैं तो आपको पौधों पर कौन से हार्मोन का छिड़काव करना होगा? इसका आंसर बताना है। ऑप्शन ए दिया गया है जिब्रेलिन, ऑप्शन बी दिया गया है साइटोनिन और ऑप्शन सी दिया गया है ऑक्सिन और ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। इसका आपको राइट आंसर बताना है। कमेंट करके जल्दी जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा option C auxin. Auxin auxin का छिड़क, ऑक्सिन हार्मोन का अगर आप छिड़काव करेंगे तो पौधों में बिना बिना बीज वाले फल प्राप्त होंगे आपको। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five क्या बोल रहा है? पौधों में द्वितीयक वृद्धि किस ऊतक की उपस्थिति के कारण होती है? ऑप्शन ए दिया गया है कैम्बियम, ऑप्शन बी दिया गया है जाइलम और ऑप्शन सी दिया गया है फ्लोएम और ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। आपको इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। जल्दी से जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए कैम्बियम। पौधों में द्वितीयक वृद्धि कैम्बियम ऊतक की उपस्थिति के कारण होती है। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number thirty six. Question number thirty six है, निम्न में से किस में एक ही पौधे में नर एवं मादा पुष्प दोनों पाए जाते हैं? ऐसा कौन सा पौधा है जिसमें नर एवं मादा पुष्प पाए जाते हैं? ऑप्शन ए द्विलिंगी, ऑप्शन बी एकलिंगी, ऑप्शन सी डाय डायोसिये और ऑप्शन डी दिया गया है मोनोएसियस। इसका आपको राइट आंसर बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। आप पाँच सेकंड में इसको कमेंट बॉक्स में बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी मोनोइसियस। मोनोइसियस में नर एवं मादा दोनों पुष्प पाए जाते हैं। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन बोल रहा है, फलों को जल्दी पकाने के लिए किस, किसका प्रयोग किया जाता है? अगर आपको फल जल्दी पकाना है तो किसका प्रयोग करेंगे? Option A acetylene, option B cyanide, option C ethylene और ऑप्शन डी बेंजीन। तो इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी एथिलीन। अगर फलों को जल्दी पकाना है तो आप एथिलीन का प्रयोग करें तो आपके फल जल्दी पक जाएंगे। इसकी क्रम में आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बोल रहा है, कवक किस खाद्य पदार्थ को संचय करते हैं? ऑप्शन ए वसा, ऑप्शन बी ग्लाइकोजन और ऑप्शन सी दिया गया है मंड और ऑप्शन डी दिया गया है ग्लूकोज। इसका आपको राइट आंसर पाँच सेकंड के अंदर जल्दी जल्दी बताना है कि कमेंट बॉक्स में बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी ग्लाइकोजन। कवक ग्लाइकोजन पदार्थ को संचय करता है। और आपको एक और कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन बताना है कि खाने योग्य कवक कौन सा है जिसको हम खा सकते हैं, ऐसा कवक कौन सा है।
इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन बोल रहा है, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में निम्न में से कौन सा देश स्थायी सदस्य नहीं है? Option A America, option B Britain, option C France और ऑप्शन डी जापान। इसमें तीन जो हैं वो संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के सदस्य हैं, बाकी एक स्थायी सदस्य नहीं है, बाकी तीनों स्थायी सदस्य हैं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी जापान। जापान संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन बोल रहा है, निम्न में से कौन सा कर केंद्र सरकार का कर नहीं है? कर मतलब टैक्स, जो आप टैक्स देते हैं वो बताना है कि निम्न में से कौन सा कर केंद्र सरकार का कर नहीं है। इसके लिए ऑप्शन ए दिया गया भूमि राजस्व, ऑप्शन बी दिया गया आयकर, ऑप्शन सी दिया गया सीमा शुल्क, ऑप्शन डी गया उत्पाद शुल्क। इसका आपको राइट आंसर बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए भूमि राजस्व कर। भूमि राजस्व केंद्र सरकार का नहीं है बल्कि ये राज्य सरकार का कर है, और बाकी आयकर, सीमा शुल्क और उत्पाद शुल्क ये सभी केंद्र सरकार लेती है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है question number forty one. Forty one question number बोल रहा है, निम्न में से सबसे बड़ा द्वीप कौन सा, कौन है? मेडागास्कर, ऑप्शन बी दिया गया है ग्रीनलैंड, ऑप्शन सी दिया गया अरब सागर, ऑप्शन डी दिया गया है माजुली। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताएं कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड सबसे बड़ा द्वीप है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू बोल रहा है, बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? Option A Swami Sahajanand, option B Jaba Bhagat, option C Gopal Krishna Gokhale, option D Anand Pandey. इसका जो राइट आंसर है वो आप कमेंट बॉक्स में बताएं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी इसका कमेंट करें। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी आनंद पांडे। बिरसा मुंडा के गुरु आनंद पांडे थे। और आपको एक क्वेश्चन और बताना है कि गोपाल कृष्ण गोखले किसके राजनीतिक गुरु थे। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, question number forty three. Forty three question को करने से पहले अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कोई भी अपडेट आएगी वीडियो की तो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री बोल रहा है, रेशेदार दिखाई देने वाले मेघ को क्या कहते हैं? मेघ मतलब होता है बादल। रेशेदार जो दिखाई देते हैं ऐसे बादलों को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कपासी, ऑप्शन बी स्त्री, ऑप्शन सी पच्छाब और ऑप्शन डी स्तरीय मध्य रेखा, मध्य मेघा, सॉरी स्तरीय मध्य मेघा। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएं कि जो रेशेदार दिखाई देने वाले बादल होते हैं उन्हें क्या कहते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी पच्छाब। पच्छाब कहते हैं जो रेशेदार बादल दिखाई देते हैं।
अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number forty four forty four कह रहा है, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में सामान्यतः किस प्रकार की वर्षा होती है? इसके लिए ऑप्शन दिया गया ऑप्शन ए संवहनिक, ऑप्शन बी दिया गया है चक्रवातीय, ऑप्शन सी दिया गया पर्वतीय और ऑप्शन डी दिया गया मानसूनी। आपको बताना है कि जितने भी शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र हैं उनमें किन प्रकार की, किस प्रकार की वर्षा होती है, संवाहनिक, चक्रवातीय, पर्वतीय या मानसूनी वर्षा होती है। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी चक्रवातीय। जितने भी शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र हैं उनमें चक्रवातीय वर्षा होती है। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number forty five question number forty five है, निम्न में से कौन सा मेघ सूर्य एवं चंद्रमा के चारों ओर प्रवाह मंडल का निर्माण करता है? आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा बादल है जो सूर्य एवं चंद्रमा के चारों ओर प्रवाह मंडल का निर्माण करता है। इसके लिए ऑप्शन ए दिया गया है पच्छाब स्तरीय, ऑप्शन बी दिया गया है कपासी वर्षा, ऑप्शन सी दिया गया है पच्छाब कपासी, ऑप्शन डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम मिलता है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए पच्छाब स्तरीय। जो पच्छाब स्तरीय मेघ है वो सूर्य एवं चंद्रमा के चारों ओर प्रवाह मंडल का निर्माण करता है। इसके बाद में ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 46 की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 क्या बोल रहा है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है, किस प्रकार की वर्षा बिजली की चमक एवं बादलों की गरज के साथ होती है? ऑप्शन ए पच्छाब कपासी, ऑप्शन बी पच्छाब स्तरीय, ऑप्शन सी पर्वतीय वर्षा और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसके आपको राइट आंसर बताना है कमेंट में, जल्दी से जल्दी बताएँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी पच्छाब स्तरीय। पच्छाब स्तरीय वर्षा है वो बिजली की चमक एवं बादलों की गरज के साथ होती है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number forty seven forty seven है, गैर धन विधेयक के संसद में के हर सदन में कितने वाचन होते हैं? अगर कोई गैर धन विधेयक है तो उसका जो बिल होगा वो संसद के हर सदन में, यानी मतलब जितने भी सदन है लोकसभा और राज्यसभा, इनमें कितने दिन वाचन होंगे? तो इसका ऑप्शन दिया गया ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। इसका आपको राइट आंसर बताना है। पाँच सेकंड में जल्दी से जल्दी इसका राइट आंसर कमेंट करें कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी तीन। जो भी गैर धन विधेयक होगा वो संसद के हर सदन में तीन दिन उसके वाचन होंगे। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number forty eight question number forty eight है, लोकसभा में अध्यक्ष के मत को कहा जाता है। लोकसभा में जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है उसके मत को कहा जाता है, क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। ऑप्शन ए निर्णायक मत, ऑप्शन बी ध्वनि, ऑप्शन सी प्रत्यक्ष मत और ऑप्शन डी अप्रत्यक्ष मत। इसको बताना है कि लोकसभा में जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है अगर वो मत देता है, वैसे तो वो मत देगा नहीं, लेकिन जब मत देगा तो वो उस उस मत को क्या कहा जाता है। अगर आपको ये भी बताना है कि लोकसभा अध्यक्ष जब कोई मत देगा, जब लोकसभा अध्यक्ष मत देगा तो वो आखिर अपना वोट या फिर मत क्यों देगा? तो ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में इसका आंसर बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, निर्णायक मत। लोकसभा में अध्यक्ष के मत को निर्णायक मत कहा जाता है। इसी क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number forty nine. Question number forty nine है, संघ के कार्यकारिणी पर संवैधानिक प्रमुख है। जो भी संघ का कार्यकारिणी, जो भी संघ यानी मतलब यूनियन की कार्यकारिणी होती है, उसका जो संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, ये पूछा गया है। ऑप्शन ए दिया गया प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी दिया गया प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद के साथ, ऑप्शन सी भारत का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन डी राष्ट्रपति। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएं कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति। संघ के कार्यकारी कारिणी का संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले अभी भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने कमेंट भी दें। तो हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पहली जैन समिति कहाँ आयोजित की गई थी? जो पहली जैन समिति थी वो कहाँ पर आयोजित की गई थी? इसके लिए आपको ऑप्शन दिए जा रहे हैं पावापुरी, ऑप्शन बी दिया गया है पाटलिपुत्र, और ऑप्शन सी है वैशाली, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसके लिए आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। पाँच सेकंड में आप जल्दी से जल्दी बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी पाटलिपुत्र। पहली जैन समिति पाटलिपुत्र में आयोजित की गई है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। जिस जो भी, भी SSC GD की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching.